नमस्कार दोस्तों, examophobia YouTube Channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम लोग Bihar Budget 2020-21 का सुपर ओवर सीरीज देखेंगे, जिसमें 47 क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करेंगे। ये सारे क्वेश्चन आपको आने वाले एग्ज़ाम जो BPSC 66 है, दरोगा है, कांस्टेबल है, अमीन है और असिस्टेंट टीचर है या ऑफिस असिस्टेंट का एग्ज़ाम होता है, एक बीपीएससी करवाता है, और बिहार SSC और जो अभी हाल ही में Bihar Auditor का जो एग्ज़ाम होने वाला है उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण ये 47 क्वेश्चन होने वाले हैं। तो चलिए चल के देखते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट। क्वेश्चन नंबर पहला है, Bihar Budget 2020-21 में कुल कितनी राशि आवंटित की गई है? बिहार के बजट में कुल कितनी राशि आवंटित की गई है? तो इसका सही जवाब क्या है? सी, 2,11,761 करोड़ रुपए आवंटित की गई है। एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि जो बिहार के फाइनेंस मिनिस्टर हैं उनका नाम श्री सुशील कुमार मोदी मोदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर दूसरा, बिहार का वित्तीय वर्ष 2020-21 का कुल व्यय बजट का अनुमान 2019-20 के कुल व्यय बजट अनुमान से कितना प्रतिशत अधिक है? जो 2019 का कुल बजट का व्यय था उससे दो हज़ार इक्कीस बीस इक्कीस का कुल बजट का व्यय कितना अधिक है ये बताना है आपको। तो दूसरे का सही जवाब क्या है? बी आंसर, 5.6% अधिक है। अगला है क्वेश्चन नंबर तीसरा, Bihar Budget 2020-21 में शिक्षा क्षेत्र के लिए कितनी राशि का प्रावधान किया गया है? तो तीसरे का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, 35,191 करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है शिक्षा क्षेत्र में। अगला है क्वेश्चन नंबर चौथा। क्वेश्चन नंबर चौथा है, Bihar Budget 2020-21 में ग्रामीण विकास के लिए कुल बजट का कितने प्रतिशत का प्रावधान किया गया है? बिहार का बजट जो 2020-21 है उसमें ग्रामीण क्षेत्र के लिए कुल बजट का कितने प्रतिशत आवंटित किए गए हैं ये बताना है आपको। तो चौथे का सही जवाब क्या होगा? सी, 7.53% जो है ग्रामीण विकास के लिए दिए गए हैं बजट में। अगला है क्वेश्चन नंबर पांचवा, वर्तमान समय में बिहार राज्य में बिजली खपत करने वाले कितने उपभोक्ता हो गए हैं? कितने उपभोक्ता हो गए हैं जो बजट में डाटा दिया गया है उसके अनुसार। तो पांचवें का सही जवाब होगा ए ऑप्शन, 1,58,00,000 उपभोक्ता हो गए हैं जो राज्य में बिजली की खपत करते हैं।
नेक्स्ट है question number six, Bihar budget 2020-21 के अनुसार बिहार सरकार पर्यावरण, वन, जलवायु परिवर्तन में कितनी राशि खर्च करेगी? Bihar Budget 2020-21 के अनुसार इस क्षेत्र में बिहार सरकार कितना पैसा खर्च करेगी, ये आपको बताना है। छठे का सही जवाब है बी ऑप्शन, छः सौ अड़तीस पॉइंट तिरानवे करोड़ रुपए खर्च करेगी पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन में बिहार सरकार। अगला है question number seven, Bihar budget 2020-21 में सड़क प्रक्षेत्र के लिए बिहार सरकार ने कितने रुपए का प्रावधान किया है? जो सड़क क्षेत्र है उसके लिए बिहार सरकार ने बजट में कितना प्रावधान किया है, ये आपको बताना है क्वेश्चन नंबर सेवन में। तो सही जवाब क्या है? सत्रह हज़ार तीन सौ पैंतालीस करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं सड़क क्षेत्र के लिए। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर आठवां, बिहार सरकार ने स्वास्थ्य क्षेत्र में कुल बजट का कितने प्रतिशत का प्रावधान किया है? स्वास्थ्य क्षेत्र में कितना परसेंट कुल बजट का खर्च करेगी बिहार सरकार, इसका आंसर देना है। तो आठवें का सही जवाब क्या है? ए आंसर सही है, five point seventeen percent. Next question number nine, Bihar budget 2020-21 में बिहार सरकार ने आपदा प्रबंधन के लिए कुल बजट का कितने प्रतिशत का प्रावधान किया है? जो आपदा प्रबंधन है, जैसे मतलब कि बाढ़ वाढ़ आती है उनसे बचाव के लिए, भूकंप आता है, ठीक है, इन सब चीज़ों से बचने के लिए बिहार सरकार ने कितने कित, कुल बजट का कितना परसेंट का प्रावधान किया है? तो नौवें का सही जवाब है डी ऑप्शन, 2.10% का प्रावधान किया है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टेन, बिहार सरकार ने जैविक खेती के लिए कुल कितने रुपयों का प्रावधान किया है? जैविक खेती जो बिहार में होगी उसके लिए बिहार सरकार ने कितने रुपए आवंटित किए हैं? तो इसका दसवें का सही आंसर है सी, एक सौ पचपन पॉइंट अट्ठासी करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर इलेवन, कितने रुपए प्रति एकड़ की दर से किसानों को जैविक इनपुट के रूप में अग्रिम अनुदान दिया जाएगा? कितने रुपए एकड़ की दर से दिया जाएगा ये बताना है आपको, अग्रिम अनुदान। तो इलेवन का सही आंसर है ए ऑप्शन सही है, ग्यारह हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति एकड़ दिया जाएगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, बिहार का वित्तीय वर्ष 2020-21 में कितना राजकोषीय घाटा होने का अनुमान लगाया गया है? बारह का बारह का सही जवाब है बी ऑप्शन, 2.97% जो है राजकोषीय घाटा होने का अनुमान है। अगला है क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर थर्टीन में बिहार के हर एक नागरिक पर कितने रुपए कर्ज रहने का अनुमान व्यक्त किया गया है 2020-21 के बजट में, जो वित्त मंत्री श्री सुशील कुमार मोदी ने विधानसभा में बजट के दौरान बताया है। तो इसका सही अनुमान क्या है? तेरह का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, बारह हज़ार नौ सौ इकतीस रुपये प्रत्येक नागरिक पर कर्ज रहने का अनुमान लगाया है। अगला है क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्न में से कौन सा हिस्सा बिहार के लिए राजस्व का सबसे बड़ा स्रोत जो तैंतालीस पॉइंट दो प्रतिशत है, कौन सा है इनमें से? ए ऑप्शन में लोक ऋण, बी ऑप्शन में केंद्र सरकार से सहायता अनुदान, सी ऑप्शन में केंद्रीय करों में राज्य का अंश, डी ऑप्शन में वेल्थ टैक्स और ई ऑप्शन में इनमें से कोई नहीं। तो चौदह का सही आंसर है सी ऑप्शन, केंद्रीय करों में राज्य का अंश जो है सबसे बड़ा स्रोत है बिहार के राजस्व का, जो 43.2 परसेंट है। अगला है क्वेश्चन नंबर 15, Bihar budget 2020-21 के अनुसार किस जिले में बर्ड रिंगिंग एवं मॉनिटरिंग सेंटर की स्थापना की जाएगी? ये हम लोगों ने करंट में आपको बताया होगा, ठीक है, कि इसकी स्थापना की जा रही है, कहाँ की जा रही है? भागलपुर में। अगला है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्न में से कौन सा हिस्सा बिहार के लिए व्यय का सबसे बड़ा स्रोत है जो 43.56 परसेंट है सिक्सटीन का? तो इसका सही जवाब क्या है? ए ऑप्शन, सामाजिक सेवाएं जो है सबसे ज़्यादा व्यय इसी क्षेत्र में होता है बिहार में, जो 2020-21 के बजट के अनुसार सबसे ज़्यादा व्यय होने वाला भी है सामाजिक सेवाओं में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सत्रह, बिहार का वित्तीय वर्ष 2020-21 में जल जीवन हरियाली मिशन पर कितने रुपए खर्च करने का प्रावधान किया गया है सरकार द्वारा, ये बताना है आपको। तो सत्रह का सही जवाब क्या है? ए ऑप्शन सही है, तीन हज़ार पाँच सौ पंद्रह पॉइंट इक्यावन करोड़ रुपए जो है खर्च होने वाले हैं इस योजना पर। अगला है क्वेश्चन नंबर अठारह, Bihar budget 2020-21 में बिहार के किस जिले में एक नेचर सफारी का निर्माण कराए जाने का उल्लेख किया गया है? नेचर सफारी जो है उसका निर्माण होगा, वो कहाँ पर होगा? तो जो है ए ऑप्शन सही है, इसमें नालंदा ज़िले में किया जाएगा, जो कि Bihar budget 2020-21 में इसकी घोषणा की गई है। अगला है क्वेश्चन नंबर उन्नीस, देसी नस्ल की गोवंशी पशुओं के संरक्षण के लिए किस जिले में एक प्रजनन केंद्र की स्थापना की जाएगी? देसी नस्ल की जो गायें हैं उनके संरक्षण के लिए जिले में एक प्रजनन केंद्र की स्थापना की जाएगी, तो वो कौन सा जिला होगा ये आपको बताना है। तो उन्नीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, बक्सर में ये की जाएगी।
अगला है क्वेश्चन नंबर बीस, I G I I M S Patna में कितने बेड की सुपर स्पेशलिटी अस्पताल के लिए पाँच सौ तेरह पॉइंट इक्कीस करोड़ रुपए का प्रावधान किया गया है? पहले से ये हॉस्पिटल बना है तो इसमें कितने बेड का सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल बनाया जा रहा है? तो बीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, बारह सौ बेड का हॉस्पिटल किया जा रहा है ये। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, सभी घरों में पाइप से जल एवं नाली गली का पक्कीकरण के लिए इकतीस मार्च दो हज़ार बीस तक कुल कितने रुपए खर्च किए जाएंगे? इसका सही जवाब बताइए इक्कीस का। तो इसका सही जवाब होगा बी ऑप्शन, सैंतीस हज़ार सैंतीस करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे। अगला है क्वेश्चन नंबर बाईस, मछली पालने की नई तकनीक बायोफ्लॉक के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? जो मछली पालने के लिए नई तकनीक विकसित की गई है बायोफ्लॉक, उसके लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो बाईस का सही जवाब क्या है? डी, चौदह पॉइंट तिहत्तर करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर जो है तेईस, अगर किसान तीन साल तक पौधे को बचा कर रखते हैं तो उन्हें प्रत्येक पौधे के लिए कितने रुपए की बात बजट में कही गई है कि उन्हें प्रत्येक पौधे पर कितने रुपए मिलेंगे अगर लगाए गए पौधे को तीन साल तक जीवित रखते हैं? तो तेईस का सही जवाब है डी ऑप्शन, साठ रुपये मिलेंगे प्रत्येक पौधे के। अगला है क्वेश्चन नंबर चौबीस, Bihar Budget 2020-21 के अनुसार किस शहर में हैंडलूम हॉट बनने जा रहा है? किस शहर में हैंडलूम हॉट बनने जा रहा है? ये क्वेश्चन आपको करंट अफेयर में भी मिला होगा, वहाँ भी पढ़ सकते हैं, यहाँ भी पढ़ सकते हैं, तो आपको पता होगा कि क्या आंसर होने वाला है इसका। तो चौबीस का सही जवाब होगा ए, पटना में जो है हैंडलूम हॉट बनने वाला है। अगला है क्वेश्चन नंबर पच्चीस, किन चार जिलों में खादी पार्क की स्थापना की जाएगी? ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है और ये भी करंट अफेयर में हमने सम्मिलित किया है। तो पच्चीस का सही जवाब क्या है? बी, गया, मुजफ्फरपुर, भागलपुर और छपरा में खादी पार्क की स्थापना की जाएगी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर छब्बीस, Bihar Budget 2020-21 के अनुसार चौदह करोड़ की लागत से किस शहर में लेदर पार्क बनने वाला है? चौदह करोड़ की लागत से किस शहर में लेदर पार्क बनेगा जिसकी घोषणा बजट में की गई है? तो छब्बीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, मुजफ्फरपुर में लेदर पार्क बनेगा। अगला है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, इनलैंड मछली उत्पादन में बिहार किस पायदान पर है? सत्ताईस का सही जवाब है सी ऑप्शन, फोर, चौथे स्थान पर है। अगला है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, अंतिम तीन साल में अंडे के उत्पादन में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है बिहार में? तो इसका सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन सही है, एक सौ अड़तीस प्रतिशत की वृद्धि हुई है बिहार में। अगला क्वेश्चन नंबर उनतीस, वर्तमान समय में बिहार में प्रत्येक व्यक्ति पर कितने अंडे पड़ रहे हैं?
तो उनतीस का सही जवाब क्या होगा? उनतीस का सही जवाब है बी ऑप्शन, पच्चीस अंडे प्रत्येक व्यक्ति बिहार में उत्पादन हो रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है थर्टी नंबर, कृषि विश्वविद्यालयों में गुणवत्तापूर्ण शोध को बढ़ावा देने के लिए किस योजना की शुरुआत की जाएगी? तो तीस का सही जवाब क्या होगा? डी ऑप्शन, प्रतिभा सम्मान योजना की शुरुआत की जाएगी, जिसकी घोषणा Bihar Budget 2020-21 में की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है इकतीस नंबर, बजट में सबसे ज़्यादा शिक्षा पर खर्च किया जाएगा वो कुल बजट का कितना प्रतिशत होगा, ये आपको बताना है। सबसे ज़्यादा शिक्षा पर खर्च किया जा रहा है Bihar Budget 2020-21 के अनुसार। इसका सही जवाब है सी ऑप्शन, सोलह परसेंट खर्च किया जाएगा, यानी पैंतीस हज़ार एक सौ इक्यानवे पॉइंट जीरो फाइव करोड़ रुपए खर्च किए जाएंगे एजुकेशन सेक्टर में। अगला है क्वेश्चन नंबर बत्तीस, जिन्हें डैश डैश कार्यक्रम के तहत राशन कार्ड मिले हैं उन्हें अब जिला अस्पतालों में डायलिसिस की मुफ्त सेवा भी मिलेगी। तो किस योजना के तहत मिलेगी? जिन्हें प्रधानमंत्री खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम के तहत राशन कार्ड प्रदान किए गए हैं उन्हें जो है जिला अस्पतालों में डायलिसिस की मुफ्त सेवा भी मिलेगी। अगला है क्वेश्चन नंबर तैंतीस, सुमन योजना सुरक्षित मातृत्व आश्वासन योजना से कितने स्वास्थ्य संस्थानों को जोड़ने की बात कही गई है? तो तैंतीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, चौवन जो है स्वास्थ्य संस्थानों को बिहार के सुमन योजना के तहत जोड़ा जाएगा। अगला है क्वेश्चन नंबर चौंतीस, Bihar Budget 2020-21 के अनुसार मई 2020 महीने से किस बीमारी की जांच और इलाज दोनों ही आईजीआईएमएस पटना में हो पाएगी? तो चौंतीस का सही जवाब क्या है? सी ऑप्शन सही है, इसमें कैंसर का इलाज किया जा सकेगा जिसकी जांच और इलाज दोनों होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है पैंतीस, मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत राज्य में उन्नीस परसेंट शिक्षिकाओं से बढ़कर कितने प्रतिशत हो गई हैं? पैंतीस का सही जवाब है ए ऑप्शन, उनतालीस प्रतिशत हो गई हैं। और क्वेश्चन है thirty six number, Patna smart city योजना के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है सरकार द्वारा बजट 2020-21 में? तो छत्तीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, एक सौ पचपन करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर, अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, Bihar में ग्रिड सब स्टेशन की संख्या डैश डैश तक वर्तमान में एक सौ अड़तालीस से बढ़कर एक सौ उनसठ करने का लक्ष्य रखा गया। कब तक जो है एक सौ अड़तालीस से बढ़कर एक सौ उनहत्तर हो जाएंगे ग्रिड सब स्टेशनों की संख्या बिहार में। तो थर्टी सेवन का सही जवाब क्या होगा? इसका सही जवाब है दो हज़ार इक्कीस बाईस। अगला है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, Bihar स्वच्छ ईंधन योजना 2019 के तहत सात सीटों तक के डीजल एवं पेट्रोल चलित वाहनों को नए सीएनजी में बदलने के लिए सरकार कितनी राशि का अनुदान देगी? तो थर्टी नाइन का सही जवाब है सी ऑप्शन, चालीस हज़ार रुपये का अनुदान देगी। बजट में इस योजना के लिए एक सौ चवालीस करोड़ रुपए भी आवंटित किए गए हैं। कितने आवंटित किए गए हैं दो हज़ार बीस इक्कीस के बजट में? एक सौ चवालीस करोड़ रुपए। अगला है क्वेश्चन नंबर उनतालीस, नगर निकायों के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? जो नगर निकाय हैं बिहार के, उसके लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? तो थर्टी नाइन का सही जवाब है डी ऑप्शन, दो हज़ार चार सौ सोलह करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर चालीस, पटना को प्रदूषण से बचाने के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है Bihar Budget 2020-21 के तहत? तो चालीस का सही जवाब है सी ऑप्शन, चार सौ आठ करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर इकतालीस, संजय गांधी जैविक उद्यान में डैश डैश कितने करोड़ की लागत से देश का इकलौता गैंडा प्रजनन एवं संरक्षण केंद्र बनकर तैयार हो रहा है? कितने करोड़ रुपए की लागत से देश का इकलौता गैंडा प्रजनन और संरक्षण केंद्र बनकर तैयार हो रहा है? कहाँ पर? संजय गांधी जैविक उद्यान में। तो इकतालीस का सही जवाब है डी ऑप्शन, 5.38 करोड़ रुपए में बनकर तैयार हो रहा है। नेक्स्ट है question number forty two, Patna zoo eleven गैंडों के साथ विश्व में किस स्थान पर आता है? फोर्टी टू, फोर्टी टू का सही जवाब है डी ऑप्शन, फोर्थ स्थान पर आता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, देश की किस विधानमंडल में पहली बार ग्रीन बजट पेश किया गया? तो इसका सही जवाब है बिहार विधानमंडल में दे, देश में पहली बार ग्रीन बजट पेश किया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, कृषि विभाग के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है? कृषि विभाग के लिए, कृषि क्षेत्र के लिए, एग्रीकल्चर के लिए कितनी राशि आवंटित की गई है Bihar Budget 2020-21 में? तो चवालीस का सही आंसर है ए ऑप्शन, तीन हज़ार एक सौ बावन पॉइंट इक्यासी करोड़ रुपए कृषि क्षेत्र के लिए आवंटित की गई है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, Bihar के सभी घरों में कब तक पाइपलाइन से पेयजल पहुंचने लगेगा? हर घर पक्की सड़क से जुड़ा होगा और जल निकासी की व्यवस्था होगी।
तो 45 का सही आंसर होगा बी ऑप्शन सही है। मार्च 2020 तक जो है ये सारी सुविधाएं पूरी हो जाएंगी बिहार में। देखते हैं अगला क्वेश्चन 46 नंबर। Bihar budget 2020-21 के अनुसार जुलाई के अंत तक बिहार के किस जिले में 302 करोड़ रुपए की लागत से अंतर्राज्यीय बस अड्डा बनकर तैयार हो जाएगा? तो किस ज़िले में बनकर तैयार होगा? जैसे कि यहाँ दिल्ली में हम लोग देखते हैं आईएसबीटी कश्मीरी गेट का बस अड्डा है, जहाँ देश के हर एक क्षेत्र में बसें मिलती हैं जाने के लिए। ऐसे जो है बिहार के पटना में एक अंतर्राज्यीय बस अड्डा बनकर तैयार हो रहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 47, बिहार सरकार द्वारा प्रस्तुत बजट में किस जिले में 15.4 किलोमीटर भभुआ अधौरा पथ बनाए जाने की स्वीकृति मिल गई है? तो ये जो है कैमूर जिले में भभुआ अधौरा पथ बनाए जाने की स्वीकृति मिली है। ये जो है स्टेट हाईवे संख्या 80 के तहत आने वाली इस सड़क का निर्माण कार्य Asian development Asian development bank की मदद से किया जा रहा है।
अरे भैया सुनो सुनो, हाँ तुम्ही से कह रहे हैं, अब यहाँ तक आ ही गए हैं तो मतलब वीडियो अच्छी लगी है, और वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना शर्माना कैसा। तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।